जय माता दी। भक्ति भावना यूट्यूब चैनल पर आप सभी का स्वागत है। आज मैं आपको गुप्त नवरात्रों से संबंधित जानकारी दूँगा। गुप्त नवरात्रे बड़े नवरात्रे होते हैं, जिस प्रकार से पृथक नवरात्रि होते हैं, उसी प्रकार से गुप्त नवरात्रि भी होते हैं। दो पृथक नवरात्रि होते हैं, एक चैत्र नवरात्रि और सर्दीय नवरात्रि, और दो गुप्त नवरात्रि आते हैं जो माघ और आषाढ़ में आते हैं। तो आषाढ़ के गुप्त नवरात्रि कल से प्रारंभ हो रहे हैं, बहुत ही अच्छा योग बन रहा है और कई ऐसे शुभ योग बन रहे हैं जो काफ़ी सालों के बाद में इस बार बन रहे हैं। एक उपाय मैं आपको बताने वाला हूँ और भाग्यशाली राशियों के बारे में जानकारी दूँगा। नवरात्रों के दिनों में माता दुर्गा के नौ स्वरूपों की आराधना की जाती है, ये आप सभी जानते हैं। लेकिन गुप्त नवरात्रों में माता के दस स्वरूप और जिन्हें दस महाविद्या कहा जाता है। जैसे नवरात्रों में प्रतर शैलपुत्री चा द्वितीय ब्रह्मचारिणी माता के नौ स्वरूपों का ध्यान किया जाता है। उसी प्रकार से गुप्त नवरात्रों में जैसे माता काली, माता त्रिपुर सुंदरी और माता छिन्नमस्तका और माता तारा, माता बगलामुखी, इन सभी दस महाविद्याओं का ध्यान किया जाता है। तो प्रतिदिन माता के नौ स्वरूपों के साथ साथ इन दस महाविद्याओं का भी ध्यान करना है। माता के सामने आप प्रार्थना करें और घर में तामसिक भोजन नौ दिन नहीं बनना है। इस बात का विशेष रूप से ध्यान रखें कि घर में कोई भी तामसिक भोजन नहीं बनना चाहिए। प्रतिदिन माता के सामने लौंग का जोड़ा चढ़ाना है, अपनी इच्छा बोल करके। पुत्र की इच्छा बोलें, धन की इच्छा बोलें, माता के सामने लौंग का जोड़ा चढ़ाना है। दो लौंग और दो पुष्प माता के सामने चढ़ाइए। माता के सामने आपको अग्यारी जलानी है। बतासे में दो लौंग लगाएँ और गाय के गोबर के उपले पर दीपक जला करके, वो अग्नि जला करके कपूर के द्वारा, घी के द्वारा और उसमें बतासा छोड़ दीजिए। साथ ही माता के सामने दीपक नियमित रूप से जलाएँगे और माता के मंत्रों का जाप करेंगे। माता के सामने फल चढ़ा करके प्रतिदिन आपको खाने मेष राशि, वृषभ राशि मिथुन राशि, कर्क राशि, कन्या राशि, तुला राशि, वृश्चिक राशि, धनु राशि, कुंभ राशि, ये राशियाँ हैं जो बहुत ही ज़्यादा इन नवरात्रों में भाग्यशाली रहने वाली हैं। मीन राशि का योग मध्यम रहेगा तो ये राशियाँ हैं और माता रानी की कृपा सभी राशि वालों पर बरसेगी।